Good morning साथियों, आप सभी लोगों का सक्सेस platform 2591 पर एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम GYAN bindu gs academy patna के सेट नंबर 8 को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपको इस सेट में किसी भी तरीके का एरर दिखाई देता है या दिखाई आपको लगता है कि ये आंसर गलत है तो ज़रूर कमेंट करें। कमेंट करने के लिए कोई भी आपको मना ही नहीं है, लेकिन साथ ही साथ इसमें ये ना लिखें कि आपने गलत बताया और गलत क्यों बता रहे हो। देखिए, देखिए साथियों, ह्यूमन बीइंग का नेचर होता है कि उससे मिस्टेक्स हो सकती हैं। तो मिस्टेक्स मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ कि ना ही हो, लेकिन अगर हो जाए तो थोड़ा सा कमेंट में थोड़ा सा एक अच्छी तरीके से लिखिए कि भाई ये आपका गलत लग रहा है और तो मैं इसे सुधारने की कोशिश करूँगा, पर ये मत लिखिए कि आप गलत पढ़ा रहे हो। उससे क्या होता है कि मैं डिमोटिवेट हो जाता हूँ और मुझे थोड़ा सा पैनिक होता हूँ कि भाई कहाँ प्रॉब्लम हो गया। तो आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे पता है, और कमेंट लिखे, ज़रूर करें कमेंट, क्योंकि अगर डाउट क्लियर नहीं होगा तो वो डाउट रह जाएगा और मैं नहीं चाहता कि डाउट रहे, डाउट क्लियर होने चाहिए। साथ ही साथ उन लोगों के लिए जो हमारे व्यूअर जिन्होंने बोल रहा है, जिन्होंने बोला है कि भाई मैथ अभी आप साथ में लेके चलो, तो मैं मैथ को भी लेके चलूँगा। आप बिल्कुल चिंता नहीं करिए, आपसे ज़्यादा मुझे आपकी चिंता है। तो आप सपोर्ट करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और साथ ही साथ वीडियो को पूरा देखेंगे। रही बात मैथ की, तो मैथ भी मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ, मैथ पूरा कंप्लीट होगा दोस्तों। आप टेंशन क्यों ले रहे हैं? जब मैथ पे हम लोग लगेंगे ना तो एक तरफ से मैथ को कंप्लीट करते जाएंगे। तो अभी क्या कीजिए, अभी इस वीडियो को सेट नंबर 8 को पूरा पूरा वॉच कर जाइए, कंप्लीट देखिए। ज़रा सा भी कहीं प्रश्न को लेके आपके मन में डाउट हो कि लगे कि भाई यहाँ आंसर नहीं है, आप ज़रूर कमेंट करें। तो बढ़ते हैं इस सेट नंबर 8 की शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है, कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था? यानी कि एक सूफी संत हुआ करते थे जिन्हें महबूब ए इलाही के नाम से जाना जाता था। वैसे कौन सूफी संत थे? तो देखिए दोस्तों, ऑप्शन के अनुसार ऑप्शन में जो दिया गया है उस ऑप्शन में कह रहा है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीद, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी और शेख निजामुद्दीन औलिया। तो देखिए, शेख निजामुद्दीन औलिया जो है उन्हें महबूब इलाही का के नाम से जैसे होता है ना तूतिए हिंद अमीर खुसरो को कहा जाता है, उसी तरीके से उन्हें शेख निजामुद्दीन औलिया को सूफी संत जो थे उन्हें महबूब इलाही के नाम से जाना जाता था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 2। प्रश्न संख्या 2 में कह रहा है a little book of India celebrating 75 years of Indians नामक पुस्तक के लेखक कौन है? यानी इस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? तो दोस्तों इसे रस्किन बॉन्ड ने लिखा है।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन। देखिए रीजनिंग मैथ आप बिल्कुल डाउट नहीं करेंगे, मैं श्योर करता हूं आपके साथ मेरा कमिटमेंट है वो एक साथ होगा। अभी जीएस जीके को देखते हैं। प्रश्न संख्या चार को देखते हैं। चार नंबर प्रश्न में क्या है कि जनवरी 2023 में भारत के नए औषधि महानियंत्रक डीसीजीआई के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। बात की जाए डीसीजीआई की तो उसका फुल फॉर्म यानी कि पूर्ण रूप होता है drug controller general of India. ठीक है, इसकी अगर बात की जाए तो इस पद पर, महानियंत्रक के पद पर जो है डीसीजीआई के पद पर डॉक्टर राजीव सिंह रघुवंशी को अपॉइंट किया गया है अथवा नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पाँच। पाँच नंबर प्रश्न में मैथ के प्रश्न है, उसको आगे बढ़ते हैं, उसको स्किप करते हुए प्रश्न संख्या छः में कह रहा है, छः नंबर प्रश्न में कह रहा है साथियों, राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की अस्थायी समिति ने निर्णय लिया है कि राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस हर साल निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाएगा। तो डॉल्फिन दिवस की अगर बात की जाए तो उसे प्रत्येक साल पाँच अक्टूबर को मनाए जाने की घोषणा किया गया है। और यह निर्णय किसके द्वारा लिया गया है? यह निर्णय लिया गया है राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की अस्थायी समिति के द्वारा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, ये भी एनालिटिकल रीजनिंग टाइप का है, तो सिंपल सा है प्रश्न। यदि एक महीने का तीसरा दिन मंगलवार हो तो उस महीने का तेईसवां दिन से छठा दिन, तो यानी कि तेईस से छठा दिन और ऐड कर देंगे, से देखा गया, देखिए तेईस के बाद नहीं कह रहा है, तेईस से छठा दिन है ना, तो वो क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अगर आप काउंट करेंगे तेईस छः उनतीस हो जाता है, ठीक है, लेकिन आप उसे एक कम करेंगे तो वो अट्ठाईस होगा। और अट्ठाईस में क्या बोल रहा है, पूछ ये रहा है कि तीसरा दिन जब मंगलवार है, ठीक है ना, तो फिर आप क्या करेंगे, हर एक सत, सातवां दिन मंगलवार हो जाएगा, तो सात चौक अट्ठाईस हो जाता है, ठीक है। मैं बताता हूँ, देखिए यहाँ पे तीस, तीसरे दिन की बात कर रहा है तो हम पूरे के पूरे पहले काउंट कर लेते हैं। तो तेईस दिन और उसके बाद से बोल रहा है, तेईस के बाद छठा दिन नहीं बोल रहा है, तो तेईस छः कितना हो जाएगा, उनतीस, और एक इसमें से इसलिए घटाएंगे क्योंकि तेईस को दोबारा काउंट कर लिया गया है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अट्ठाईस। उससे पूर्व की बात की जाए तो यहाँ पे तीसरा दिन की बात कर रहा है, तो यहाँ से आप तीन दिन और माइनस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पच्चीस दिन हो जाएगा। अब देखिए सात थ्री इक्कीस, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, रेस्ट कितना दिन हो जाता है, चार बज जाता है। तो हर एक सात दिन पर तो मंगलवार होगा ना, तो मंगलवार के बाद फुट यानी कि पेयर, जब आप सात सात का पेयर करेंगे तो सेवन थ्री या ट्वेंटी वन कट जाएगा, फिर चार दिन शेष बचेगा, तो मंगलवार के बाद चार दिन को काउंट करेंगे, बुध, गुरु, शुक्र और शनि होता है। इस प्रकार शनि आपका राइट आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं अगले प्रश्न को, प्रश्न संख्या आठ।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला द्वारा लॉन्च किए गए संसद के आधिकारिक मोबाइल एप्लीकेशन का नाम क्या है? यानी कि ओम बिरला जो है, जो कि लोकसभा के अध्यक्ष है, उनके द्वारा एक ऐप लॉन्च किया गया है, संसद के कार्यवाही को उस पर प्रसारित किया जाएगा। पूछा गया है कि उस एप्लीकेशन का नाम क्या है, तो दोस्तों उसका नाम है डिजिटल संसद ऐप, है ना। डिजिटल संसद ऐप की बात की जाए तो इसे 27 जनवरी 2022 को लॉन्च किया गया था, 2022 को लॉन्च किया गया था और इन्हें इसे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के द्वारा लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 9। अब देखिए ये भी आपका एनालिटिकल रीजनिंग ही है, आराम से इसको अगर आप समझना चाहेंगे, नहीं तो मैं स्किप करके आगे बढ़ता हूँ। देखिए थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि जीएस के में इसको मैथ को और रीजनिंग को इंक्लूड ना करूँ। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ, और मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। आप बिल्कुल ये नहीं देखिएगा कि भाई जहाँ भी यूट्यूब पे आपको कराया जा रहा है वहाँ मैथ के प्रश्न, रीजनिंग प्रश्न को छोड़ के कराया जा रहा है, और मैं छोड़ूंगा नहीं चूँकि मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, ठीक है, कि आप खुद से नहीं बनाइएगा, मैं बना के बताऊँगा। अगर आप खुद से बनाते हैं तो और बेहतर है। तो देखते हैं सबसे पहले जीएस को। प्रश्न संख्या 10 में कह रहा है बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय लेखिका कौन बन गई है। देखिए बुकर पुरस्कार के बारे में पूछा जा रहा है कि वह भारतीय महिला के संदर्भ में पूछा जा रहा है, तो एग्जाम के दृष्टिकोण से स्टार मार्क मार लेंगे और पूछा जा रहा है पहली भारतीय महिला कौन बनी है, तो यह है दोस्तों गीतांजलि श्री। आखिर इनको दिया क्यों गया है, तो इन्होंने टॉम ऑफ सैंड, ठीक है, यानी कि रेत की समाधि नाम की एक लिखी है, पुस्तक लिखी है, उसके उपलक्ष्य में उन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। अगर बात की जाए रेत की समाधि का, आपको उसको चेंज किया था, उसको अ, क्या बोल रहा था, कन्वर्ट करने का जो अगर बात किया जाए, गीतांजलि श्री ने यह जो है रेत की समाधि लिखा पुस्तक और उसका अंग्रेजी में अनुवाद डीजी रॉकवेल के द्वारा किया गया है ना, टॉम्ब ऑफ सैंड के नाम से। डीजी रॉकवेल आप याद रखेंगे, उन्होंने इसका अंग्रेजी अनुवाद टॉम्ब ऑफ सैंड के रूप में किया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 11, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? यानी कि world freedom, world press freedom index की बात कर रहा है, उसमें भारत का रैंक क्या रहा है, तो भारत जो है 150वें स्थान पर रहा है और यह 2022 के संदर्भ में पूछ रहा है। प्रश्न को आराम से पढ़ेंगे, बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होंगे, आराम से हम लेके चलते हैं, कोई हड़बड़ी नहीं है। तो 2022 के संदर्भ में भारत का world freedom, world press freedom index में रैंकिंग क्या रहा था, तो एक सौ पचासवां रहा था। और पहले स्थान पर अगर बात की जाए तो पहले स्थान पर नॉर्वे का, नॉर्वे को शामिल किया गया था। ठीक है, अगर बात की जाए दोस्तों कि अगर 2023 में बात की जाए कि भारत का विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में रैंकिंग क्या था, तो उस समय भारत का जो रैंक है 2023 यानी कि वर्तमान की बात की जाए जो करेंट डाटा है उसमें भारत को एक सौ इकसठवां स्थान दिया गया। ठीक है, 2023 की अगर बात करें 2023 उसमें एक सौ इकसठवां स्थान दिया गया है और इसमें भी नॉर्वे प्रथम स्थान पर है 2023 में भी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह। बारह नंबर प्रश्न में कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने अपने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत ग्राम विकसित करने का निर्णय लिया है? तो ऐसा जो है उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा यह फैसला किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? यानी वह प्रथम भर, प्रथम पर्सन, प्रथम व्यक्ति जिन्हें भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो वह है गोविंद शंकर कुरूप। अगर बात की जाए गोविंद शंकर कुरूप को क्यों दिया गया था यह ज्ञानपीठ पुरस्कार, तो उनकी रचना मलयालम भाषा में ओडक्कू झल के लिए दिया गया था। ठीक है, जिसको अगर इंग्लिश में बोले तो यह था द बैम्बू फ्लूइड के लिए। ठीक है, और अगर आपको बात की जाए कि इन्हें कब मिला था, तो देखो इनको 1965 में यह पुरस्कार दिया गया था, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। ये इसका आंसर हो जाएगा गोविंद शंकर कुरूप, और इन्हें 1965 में दिया गया था। ठीक है, अगर बात किया जाए ज्ञानपीठ पुरस्कार तो इसकी स्थापना की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1961 में की गई थी। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 14 में कह रहा है कि दिसंबर 2022 को इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने किस में तपेदिक से के खतरे से लड़ने में राज्य के साथ समझौता ज्ञापन उस पर हस्ताक्षर किया है तपेदिक से लड़ने के लिए। तो देखिए ऑप्शन को पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है महाराष्ट्र और गुजरात। ठीक है, अब option number B C D को देखते हैं। ऑप्शन बी में कह रहा है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो देखिए यह जो आईओसी जो है उसके, उसने कुल मिला के किस राज्य के साथ तपेदिक के खतरे से लड़ने के लिए एग्रीमेंट किया है, तो यह है उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य के साथ। प्रश्न संख्या पंद्रह में कह रहा है कि भारतीय प्रेस काउंसिल है, भारतीय प्रेस काउंसिल की बात की जाए तो यह एक अर्धन्यायिक वैज्ञानिक संस्था है। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह। सोलह नंबर प्रश्न में कह रहा है निम्नलिखित में कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे?
तो देखिए, सबसे युवा राष्ट्रपति की बात की जाए तो श्री नीलम संजीव रेड्डी थे। और अगर आपसे पूछा जाए कि प्रथम निर्विरोध की बात की जाए तो निर्विरोध भी यही थे राष्ट्रपति, और पहले राष्ट्रपति थे, ठीक है, नीलम, श्री नीलम संजीव रेड्डी। और ऐसा आप कह सकते हैं कि एकमात्र राष्ट्रपति जो निर्विरोध चुने गए, ये भी आपका आंसर बनेगा। इसके अलावा बात की जाए तो यह कब बने थे, तो 21 जुलाई 1977 को, 21 जुलाई 1977 को, ठीक है ना। हैंडराइटिंग पर आपको जोर देना है और ना मैं कंटेंट सारे लिख पाऊंगा, तो मैं बोल रहा हूँ उसको आप रिकॉल करते चलेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 17, निम्नलिखित में कौन सा मिलान असत्य है? इसमें से आपको गलत को ढूंढना है। देखिए ऑप्शन ए में है दोस्तों सूती वस्त्रों की राजधानी। देखिए सूती वस्त्रों की, वैसे तो सूरत में सूती वस्त्रों का उत्पादन किया जाता है और बहुत अधिक मात्रा में किया जाता है, लेकिन अगर बात की जाए कि यहाँ पे प्रश्न में कह रहा है सूती वस्त्रों की राजधानी, तो यह मुंबई को माना गया है, ठीक है। यहाँ पे कवासी, कवासाजी डाबर जो थे उन्होंने यहाँ पे सबसे पहले सूती वस्त्र कारखाना लगवाए थे, तो इसे आपका ऑप्शन ए गलत हो जाएगा और आपका आंसर भी ऑप्शन ए बन जाएगा, क्योंकि आपको गलत आंसर ढूंढना था। उसके अलावा बात की जाए भारत का डेट्राइट, दोस्तों यहाँ पे भी कन्फ्यूजन होगा। प्रश्न आप क्या करके आएंगे, प्रश्न में टिक करके आएंगे, मतलब आंसर आप करके आएंगे चेन्नई। भैया चेन्नई भी होगा, चेन्नई आपका राइट आंसर है, ऐसा नहीं कि गलत है, आपका ऑप्शन है ना, आपको उसके अनुसार देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं डायरेक्टली पीथमपुर करके सही कर देता तो प्रश्न के लिए आपको डाउट आपके मन में आता कि भाई ये आपने गलत बताया है, तो यहाँ मैं क्लियर कर देता हूँ, प्रश्न ही नहीं आएगा और डाउट ही नहीं रहेगा। देखिए भारत का डेट्राइट के रूप में चेन्नई को भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे ऑटोमोबाइल्स की बहुत बड़ी संख्या में इंडस्ट्री एस्टैब्लिश की गई है, तो ठीक है चेन्नई है। और यह पीथमपुर भी है दोस्तों, उसे भी जाना जाता है। और यह कहाँ है, तो यह पीथमपुर दोस्तों मध्य प्रदेश में है, ठीक है। पीथमपुर जो है एमपी में है, इसे भी भारत के डेट्राइट के रूप में जाना गया है। अगर वन लाइनर में आपको डायरेक्टली पूछ दे जहाँ पे पीथमपुर का जिक्र नहीं रहेगा, तो एग्जाम जो क्वेश्चन सेट करता है वो इतना भी बेवकूफ़ नहीं होता है, वो क्वेश्चन समझ के सेट करेगा। तो वहाँ पे आपको पीथमपुर वगैरह इस सब का ऑप्शन नहीं रहेगा, उसमें चेन्नई रहेगा, तो आप वहाँ से चेन्नई को टिक कर लेंगे। लेकिन अभी आपका क्या बोल रहा है कि गलत ढूंढना है, तो गलत तो मुझे मिल गया। अब भारत का डेट्राइट पीथमपुर को भी कहा जाता है जो कि एमपी में पड़ता है। द प्लेस ऑफ विक्ट्री की बात की जाए तो यह विजयवाड़ा जो कि आंध्र प्रदेश में पड़ता है, एपी शॉर्ट में लिख देते हैं, आंध्र प्रदेश में पड़ता है। हुआ यूँ था, इसका नाम विजयवाड़ा क्यों पड़ा था, तो दुर्गा लक्ष्मी ने महिषासुर का वध ऐसा बताया जा रहा है कि यहीं पे किया था, ठीक है। तो विजय का मतलब होता है जीत, वाड़ा का मतलब है स्थान, तो इसी स्थान पर माँ दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था, तो यहाँ पे विजय हुआ था, इस स्थान को वाड़ा यानी कि विजयवाड़ा के नाम से जाना गया। अगर बात की जाए ऑप्शन नंबर डी की, अब देखिए ऑप्शन नंबर डी में कह रहा है एथेंस ऑफ द ईस्ट. देखिए इसे मदुरई को जाना जाता है, इस नाम से मदुरई को जाना जाता है, तो आपका तीनों का तीनों सही सुमेलित है और ऑप्शन ए आपका गलत आंसर है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठारह। अठारह नंबर प्रश्न में कह रहा है कि पेटीएम मनी के द्वारा पेश किए गए भारत के पहले बुद्धिमान संदेशवाहक का नाम क्या है? तो यह जो है उसका नाम है पोप्स। अब बात की जाए आखिर पोप्स है क्या, तो देखिए यह पोप्स जो है बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं जाना है। पोप्स क्या है कि स्टॉक से संबंधित जो भी जानकारियाँ हैं उसको अपडेट कर सकेंगे। अगर आप उसके उपभोक्ता है, यूजर्स है, तो आप अपने स्टॉक से संबंधित जानकारियाँ इस पोप्स के माध्यम से आप अपडेट रहेंगे, ठीक है, जानकारियाँ प्राप्त कर सकेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उन्नीस, दूसरे S C O young scientist conclave का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए यानी कि एस सी ओ, तो पूछा जा रहा है दूसरे प्रश्न में दूसरे ऐड कर दिया गया है। तो अगर इसकी बात की जाए तो इसका आयोजन बेंगलुरु में किया गया है, बेंगलुरु का कर्नाटका में, ठीक है। अगर बात की जाए एस सी ओ की, तो देखिए इस S C I S C O जो है शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, उसका मुख्यालय कहाँ है? उसका मुख्यालय चीन के बीजिंग में है, ठीक है। और स्थापना हुई थी 2001 में, स्थापना हुई थी 2001 में। किसकी? एस सी ओ की स्थापना 2001 में हुई थी और इसकी, इसका मुख्यालय चीन के बीजिंग में है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 20। 20 नंबर प्रश्न में कह रहा है डैश व्यक्ति द्वारा की गई ऐसी कोशिका होता है कि वह अपनी गलत पहचान बताकर, ठीक है, कोशिका नहीं, सॉरी सॉरी साथियों, कोशिश पूछा जा रहा है कि ऐसी कोशिश होती है, ऐसी प्रक्रिया होती है जो अपनी गलत पहचान बताते हैं कोई और आपसे गोपनीय सूचना प्राप्त कर लेते हैं, तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे दोस्तों आप देखिए स्कैम तो होगा ही, और कौन स्कैम होगा? फिशिंग स्कैम, ठीक है, स्पाईवेयर नहीं, फिशिंग स्कैम के नाम से इसे जाना जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 21। 21 नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है कि किसने हाल ही में काहिरा, मिस्र की राजधानी है, वहाँ पे आईएसएसएफ निशानेबाजी विश्व कप की पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है, यानी कि स्वर्ण पदक जीता है। तो यह है रुद्राक्ष पाटिल, ठीक है। और यह इनका संबंध यह महाराष्ट्र के हैं, है ना, ये महाराष्ट्र के हैं। इन्होंने मिस्र के काहिरा में यह निशानेबाजी विश्व कप की पुरुषों की 10 मीटर प्रतिस्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 22।
जैव ईंधन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? अगर बात की जाए जैव ईंधन की, ऑप्शन ए में कह रहा है कि जैव ईंधन पारिस्थितिकी अनुकूल होता है, तो बिल्कुल सही है, ये आपका सत्य है। आपसे पूछा जा रहा है कि असत्य नहीं है, असत्य को आपको ढूंढना है। जैव ईंधन लागत प्रभावी होता है। देखिए प्रभावी कहने का मतलब क्या हुआ, लागत प्रभावी का मतलब हुआ कि वह आपका इकोनॉमिकल पड़ता है, सस्ता पड़ता है, तो ऐसी बात नहीं है, यह औरों की तुलना में अधिक महंगा होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, है ना। ऑप्शन बी आपका गलत हो जाएगा और बी ही आपका राइट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन सी को पढ़ते हैं, जैव ईंधन ऊर्जा संकट के समाधान में योगदान दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है, ऑप्शनल है ये। और जैव ईंधन मक्का से भी बनता है, तो ये भी सही है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेईस। तेईस नंबर प्रश्न में कह रहा है कढ़ाई से संबंधित फुलकारी का काम प्रसिद्ध है। यह फुलकारी का काम जो है दोस्तों वह पंजाब में प्रसिद्ध है, यह कढ़ाई से संबंधित। और आपसे पूछ रहा है फुलकारी, इसका नाम दिया गया है फुलकारी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौबीस, किस संस्था को जी ट्वेंटी विज्ञान कार्य समूह का सचिवालय नामित किया गया है? तो यह है दोस्तों I I S C Bengaluru, Indian Institute of Science. इसे क्या किया गया है? जी ट्वेंटी विज्ञान कार्य समूह का सचिवालय के रूप में नामित किया गया है। प्रश्न संख्या 25 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने नोबेल पुरस्कार नहीं जीता है? देखिए यहाँ पे sir Jagdish Chandra Bose option A में दिया हुआ है, ठीक है, इन्होंने नोबेल पुरस्कार जो है नहीं जीता है, आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। चंद्रशेखर की बात की जाए तो चंद्रशेखर को तारे की खोज के लिए, भौतिक के लिए यानी फिजिक्स के क्षेत्र में, फिजिक्स के क्षेत्र में इन्हें उन्नीस सौ तिरानवे में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, उन्नीस सौ तिरानवे में। उसके बाद बात की जाए बी एस नायपॉल, इनको साहित्य के क्षेत्र में, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर में बुकर पुरस्कार दिया गया और 2001 में साहित्य पुरस्कार दिया गया। प्रश्न साहित्य की बात कर रहा है तो यह इनको साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है ना। और कब दिया गया दोस्तों? इन्हें साहित्य के क्षेत्र में दिया गया 2001 में। और हरगोविंद खुराना की बात की जाए तो हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया, उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है, आप याद कर लेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छब्बीस। छब्बीस नंबर प्रश्न में कह रहा है किस देश ने ऊर्जा संकट पर देश में आपदा की स्थिति यानी कि स्टेट ऑफ डिजास्टर की घोषणा की है? तो ऐसा घोषणा जो है दक्षिण अफ्रीका यानी कि साउथ अफ्रीका के द्वारा किया गया है। प्रश्न संख्या सत्ताईस में कह रहा है इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन थे? तो यह इंडियन अनरेस्ट जो है वह वेलेंटाइन सिरोल के द्वारा लिखा गया था। और वेलेंटाइन सिरोल ही थे जो क्या थे, एक राजनीतिज्ञ थे, एक राइटर थे, एक वक्ता थे। तो इन्होंने ही आपको बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक भी कहा था, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठाईस।
फॉल्केटिंग कहाँ की संसद है, यानी कि किस देश की संसद को फॉल्केटिंग कहा जाता है? तो यह डेनमार्क है, है ना। डेनमार्क की जो संसद होती है उसे फॉल्केटिंग के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या उनतीस, हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू एविएटर बन गई है? तो यह जो है अभिलाषा बाराक, ठीक है, जिनका संबंध हरियाणा से है, ठीक है। और यह जो है हेलीकॉप्टर जो है, हेलीकॉप्टर है ना, उसमें यह हेलीकॉप्टर की पायलट है, लड़ाकू पायलट है, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीस। तीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि डर्बी किससे संबंधित है? अगर डर्बी की बात की जाए तो इसका संबंध घुड़दौड़ से है। देखिए डर्बी का अभिप्राय होता है कि लंबे समय तक चलने वाली जो है वह खेल, और घुड़दौड़ जो है लॉन्ग टाइम तक चलता है। कुछ ऐसा ही कंडीशन है, ऐसा नहीं कि मैं जो बोल रहा हूँ वो हिसाब से। तो यह घुड़दौड़ का संबंध डर्बी से है। अगला प्रश्न कह रहा है प्रश्न संख्या इकतीस। इकतीस नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए, प्रकाश संश्लेषण, श्वसन, जैव पदार्थों का अपक्षय, ज्वालामुखी क्रियाएं। अब ये कह रहा है कि उपयुक्त में से, यानी कि ये चार ऑप्शंस है, उनमें से कौन सी क्रियाएं पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती है। अब देखिए अगर आप श्वास छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड वहाँ से निकल रहा है, तो यह आपका काम करता है। फिर बात किया जाए जैव पदार्थ का जो अपक्षय होता है, जब वो सड़ते गलते हैं तो उनका डिकम्पोजिशन होता है, तो उसमें भी आपका कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। उसके अलावा बात की जाए ज्वालामुखी क्रियाएं, ज्वालामुखी से भी कार्बन डाइऑक्साइड गैसें निकलती है, तो यहाँ पे दो तीन चार प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड गैसें निकलती नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती है, तो ये जोड़ने का काम नहीं करती है, तो आपका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर दो, तीन और चार। कोई डाउट? अगर डाउट नहीं है साथियों तो आप यस लिखेंगे, सॉरी डाउट नहीं होगा तो आप लाइक करेंगे और साथ ही लिखेंगे, आप थम्सअप का सिंबल ज़रूर देंगे, यानी कि सभी करेक्ट जा रहा है, सही जा रहा है। इससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बत्तीस। बत्तीस नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान यानी कि नीरी कब और कहाँ स्थापित किया गया? तो यह जो है राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी की बात कर रहा है, तो नीरी की स्थापना जो है उन्नीस सौ अंठावन में नागपुर में किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तैंतीस। तैंतीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि भारत में मिट्टी बचाओ आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो यह जो है मिट्टी बचाओ आंदोलन वह होशंगाबाद जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है वहाँ पे 1977 में शुरू किया गया था, यहीं पे यह आंदोलन प्रारंभ हुआ था।
प्रश्न संख्या चौंतीस में कह रहा है कि दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो अंतिम शासक की बात की जाए तुगलक राजवंश के संदर्भ में तो अंतिम शासक था नसीरुद्दीन महमूद। ठीक है, यह टोपी सीकर अपना जीवन यापन करता था, मात्र नाम मात्र का यह बादशाह के पद पर था। तो यह जो है नसीरुद्दीन महमूद था। इसके बाद बलबन क्या बना था? सुल्तान बना था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंतीस, निम्न में से कौन सी तापमान की एसआई इकाई है? अगर आप तापमान यानी कि टेम्परेचर की बात करें तो इसमें सारे के सारे टेम्परेचर से संबंधित ही जिक्र किया गया है। डिग्री, सेल्सियस, केल्विन, ये सारे के माध्यम से आप टेम्परेचर को ही मापते हैं। लेकिन आपका अगर पूछा जा रहा है कि तापमान की एसआई इकाई क्या है, तो प्राथमिक और मूलतः अगर एसआई इकाई की बात की जाए तो इसका केल्विन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ फ़ारेनहाइट के द्वारा ही अगर मान लीजिए आपका कितना बुखार है तो आप नापते हैं ना फ़ारेनहाइट में, फिर डिग्री कितना डिग्री टेम्परेचर है, सेल्सियस है, तो अमूमन क्या होता है कि इसका अगर अधिकतर मात्रा में बात की जाए अधिकतर तो आपको सेल्सियस देखने को मिलता है। लेकिन आपका पूछा जा रहा है इतने सारे ऑप्शंस है और आपको राइट आंसर जाना है तो केल्विन आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यह अधिकतर जो है प्रयोग सेल्सियस का होता है, लेकिन प्राथमिक इकाई इसका केल्विन ही होता है तापमान का। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छत्तीस। छत्तीस नंबर प्रश्न में कह रहा है किस देश ने उत्कृष्ट महिला क्रिकेटर को सम्मानित करने के लिए डेबी हॉकले मेडल शुरू करने की घोषणा की है? तो ऐसा घोषणा जो है न्यूजीलैंड के द्वारा किया गया है। इसमें जो भी प्रतिष्ठित महिला खिलाड़ी होगी जिनका क्रिकेट में विशेष योगदान होगा न्यूजीलैंड की तरफ से, उनको क्या किया जाएगा? सम्मानित किया जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सैंतीस। सैंतीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि एक गांव की वर्तमान जनसंख्या सेवन सिक्स फोर जीरो है। ये भी मत मैथ के प्रश्न है, बहुत ही साधारण है, थोड़ा क्लू दे देता हूँ। यदि पुरुषों की संख्या में पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है तो पुरुष एक्स है, ठीक है, टोटल पॉपुलेशन छिहत्तर चालीस है, तो महिला कितना हो जाएगी? Seven six four zero minus x. ये महिला मिल गया, महिला की संख्या मिल गई और ये पुरुष की संख्या मिल गई, तो आपको संख्या तो पता चल गया। अब बोल रहा है कि यदि पुरुषों की संख्या में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो गई तो कोई भी अपने आप में नंबर हंड्रेड परसेंट होता है, तो पच्चीस परसेंट वृद्धि हो जाएगा तो ये एक सौ पच्चीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है, एक सौ पच्चीस बटा सौ। और इसमें कितना की वृद्धि हो रही है महिलाओं में, तो महिलाओं की संख्या की अगर बात की जाए तो उसमें पंद्रह परसेंट की वृद्धि हो गई, यानी कि एक सौ पंद्रह बटा सौ। अगर यह वृद्धि जो हो रही है तो वृद्धि होगी ना, पूर्व की संख्या और वर्तमान की संख्या जो बढ़ रही है तो वो बढ़ के कितनी हो जाएगी, इसको दोनों को ऐड करेंगे तो बिरानवे सौ चौदह होगा। वहाँ से आपका एक्स का वैल्यू निकलेंगे, निकल जाएगा तो मेल की संख्या निकल गए और मेल में से फीमेल को घटाएंगे, मेल में से टोटल जनसंख्या में से मेल को घटाएंगे तो फीमेल आ जाएगी। अब लास्ट में कह रहा है कि पुरुषों और महिला की वर्तमान जनसंख्या के बीच का अंतर क्या है, वर्तमान की पूछा जा रहा है, तो फिर दोनों का डिफरेंस निकाल देंगे।
आप खुद से सॉल्व करेंगे, वैसे मैं तो सॉल्व करूंगा ही। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अड़तीस। अड़तीस नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है? अड़तीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा श्रेणी वन का लीवर का उदाहरण है, श्रेणी वन लीवर का उदाहरण है। अब देखिए यहाँ पे बात की जाए तो प्लायर, ठीक है, इसमें एक लीवर, अब चिमटा पकड़ते हैं दोनों तरफ से आप देखते हैं ना दो मुंह रहता है, तो ये एक लीवर का नहीं उदाहरण है। सरौता भी दो तरीके से होता है, ठीक है, जिसके द्वारा कभी आप देखते हुए नारियल को चीरा जाता है, फाड़ा जाता है और बहुत सारा काम किया जाता है। तो ये जो है वो दो लीवर का होता है, लेकिन प्लायर जो है वो एक लीवर का होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उनचालीस। उनचालीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि न्यूटन का शीतलीकरण नियम निम्न में से किसकी एक विशेष स्थिति है। तो यह जो है नियम जो है एक नियम है न्यूटन का शीतलीकरण का नियम, जो कि स्टीफन के नियम के संबंध में स्थापित है या उनसे मिलता जुलता है या उसी के अनुरूप है, यह न्यूटन का शीतलीकरण का नियम ऐसी इसी की स्थिति है। प्रश्न संख्या चालीस, मानव मस्तिष्क में ध्वनि की अनुगूंज कितनी देर तक कायम रहती है। जब आप आवाज़ सुनते हैं तो पूछा जा रहा है कि ध्वनि कितनी देर तक कायम रहती है, यानी कि बना रहता है, तो यह 0.1 सेकेंड तक रहता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इकतालीस, जब प्रकाश में, जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ पे होता है। कोई भी रोशनी जब क्या होता है नेत्र में आता है, यानी कि नेत्र में प्रवेश करती है, तो अधिकांश अपवर्तन का कार्य जो है वह कॉर्निया पे होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी स्वच्छ मंडल जिसे कॉर्निया भी कहते हैं, वहाँ पे इसका अधिकतम परावर्तन होता है, सॉरी अपवर्तन होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बयालीस। बयालीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि अगर किसी चालक का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो इसका ऊष्मीय प्रभाव क्या हो जाएगा। दोस्तों अगर आप प्रतिरोध को आधा करते हैं तो ऊष्मीय प्रभाव भी क्या हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है, वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आधा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तैंतालीस, निम्न में से कौन सा तत्व अधिकतम संयोजी इलेक्ट्रॉन को दर्शाता है। तो सबसे ज़्यादा अधिकतम अगर संयोजी इलेक्ट्रॉन की बात की जाए तो यह हो जाएगा फ्लोरीन, यानी कि इस जिसे एफ से डिनोट करते हैं, कैपिटल एफ से, तो फ्लोरीन हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौवालीस। चौवालीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि रेडियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है। तो रेडियम जो है वह पीच ब्लेड से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंतालीस, निम्न में से कौन विसरित नहीं होगा। विसरित की बात की जाए तो इसमें से पूछ रहा है कि कौन विसरित नहीं होगा, फैलेगा नहीं, है ना। तो यहाँ पे मेथी पाउडर थोड़ी नहीं पड़े, धुआं फैलता है, अगरबत्ती का धुआं, इत्र का वाष्प, ये सब विसरित होता है, फैलता है, और मेथी का पाउडर फैलेगा कहीं, तो ये तो बहुत ही साधारण प्रश्न है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छियालीस, किस तत्व का अष्टक का नियम लागू हो पाया है। किस तत्व तक, यानी कि उसके बाद अष्टक का नियम लागू नहीं होता है।
तो बात की जाए कैल्शियम, ठीक है, <clears throat> कैल्शियम तक जो है वो अष्टक का नियम लागू हो पाया और यह इसे न्यूलैंड के द्वारा दिया गया है। यह अष्टक का नियम की बात की जाए तो इसे न्यू न्यू लैंड के द्वारा इसे अष्टक का नियम को प्रतिपादित किया गया है अथवा दिया गया है। और इसे कब दिया गया? 1865 में, ठीक है। डेट अगर याद हो जाए तो कोई बात नहीं, एक बार रिकॉल कर लेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या सैंतालीस। सैंतालीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि गोबर गैस में मुख्य तत्व क्या होता है? तो उसमें मीथेन होता है, ठीक है, मीथेन मुख्य तत्व होता है सी एच फोर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अड़तालीस। अड़तालीस नंबर प्रश्न में यानी कि फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि समस्थानिकों में समान भौतिक गुण तथा भिन्न रासायनिक गुण होते हैं, भिन्न भौतिक गुण होते हैं, समान रासायनिक गुण होते हैं। तो आप याद रखिएगा, आपको तो पता ही है समस्थानिक किसे कहते हैं, तो परमाणु संख्या वहाँ पे समान होता है और द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न होती है। अब ऑप्शन को देखिए, भिन्न भौतिक गुण होती है तो यहाँ पे सही बात है, और समान रासायनिक गुण है तो ये सही बात है। लेकिन यहाँ ऑप्शन एक में क्या कर रहा है, समान भौतिक गुण तथा भिन्न रासायनिक गुण नहीं, भौतिक गुण जो है आपका वो क्या होता है, भिन्न होता है, समान नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर दो, अगर आपका इसको डिफिनीशन आप समझ गए, डिफिनीशन आपको याद है तो यहीं से आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन दो और तीन, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उनचास। उनचास नंबर प्रश्न में कह रहा है कि केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रिया पर किसका नियंत्रण होता है? तो इसमें सरकार जो होती है उनका नियंत्रण होता है। अर्थव्यवस्था में आर्थिक जो क्रियाएं होती है उस पर कंट्रोल जो है गवर्नमेंट का होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पचास, हमारे रहन सहन के स्तर को प्रभावित करता है किसके द्वारा हमारा रहन सहन का स्तर प्रभावित होगा? कॉमन सेंस की बात है, प्रति व्यक्ति आय। अगर आपकी आय में ही कमी होगी तो आपका रहन सहन तो प्रभावित होगा ना। तो रहन सहन का जिसका भी पूरा अगर ओवरऑल देखा जाता है तो रहन सहन प्रति व्यक्ति आय पर आधारित होता है। अगर उसमें कमी आएगी तो रहन सहन पे असर पड़ेगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इक्यावन, वह अवस्था जिसमें मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमतें बढ़ जाती है। देखिए मुद्रा का बिल मत गिरना क्या होता है, जैसे कोई वस्तु महँगी बिकने लगे तो आप मान लीजिए कि जो चीज़ आप पहले पे करते थे कोई वस्तु के लिए दस रुपया, अब सेम ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट में कोई चेंजेस नहीं, सेम ऑब्जेक्ट को आपको बीस रुपये में पेड करना है, बीस रुपये में खरीदना है, तो क्या हो रहा है यहाँ करेंसी का वैल्यू उसके सामने नहीं ना हो रहा है, करेंसी का वैल्यू डाउन होते जा रहा है और उस ऑब्जेक्ट का वैल्यू बढ़ रहा है। महँगाई की स्थिति होती है और इसे मुद्रास्फीति के नाम से जानते हैं, जिसे इन्फ्लेशन कहते हैं।
मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन के नाम से जानते हैं। क्लियर होगा तो जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और जो भी लोग इस चैनल पे पहली बार है साथियों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि यहाँ पे सबसे लंबी टेस्ट श्रृंखला चलने वाली है और कोई भी आपका डाउट नहीं रहने वाला है। बेहतर कंसेप्ट के साथ मैं क्लियर करूँगा। और अभी कुल मिला के 80 GYAN bindu सेट को डिस्कस किया जाएगा, जो कि उसमें का यह आठवां सेट है। इससे पूर्व एडिटोरिया वॉल्यूम वन के सेट पंद्रह को डिस्कस किया जा चुका है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या बावन, नागरिकों के अधिकारों को बने रहने का प्रावधान अनुच्छेद डैश में है, यानी किस अनुच्छेद में है नागरिकों के अधिकार को बने रहने का, तो इसका अनुच्छेद दस में इसका वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरपन, सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जाना जाता है। तो इस सिद्धांत को क्या कहते हैं कि सभी जो भी लोग हैं वो पूर्णतः समान रूप से मानव है, तो इसे जाना जाता है सार्वभौमिकतावाद, है ना, इसे सार्वभौमिकतावाद के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौवन, सार्वभौमिकतावाद नहीं कह के सार्वभौमिकता कहा जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौवन, इसमें से किस राज्य को अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के तहत विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? विशेष राज्य का दर्जा आर्टिकल 371 के अंतर्गत जो ऑप्शन है उसके अनुसार नागालैंड को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, संविधान के अनुसार इनमें से राष्ट्रपति की विधायी शक्ति कौन सी है? देखिए यहाँ भी कंफ्यूजन बहुत सारा होगा। संसद का सत्रावसान, सत्र संसद को बुलाता है, संसद के सत्र को वह लागू करवाएगा, चालू करवाएगा, संसद का सत्र आहूत करेगा, संसद की बैठक स्थगित जो है वो भी कर सकता है और अध्यादेश जारी कर सकता है, सारे के सारे काम करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या करें, विधायी शक्ति की बात की जाए तो आप अध्यादेश जारी करना आप राइट आंसर मानेंगे। यह अध्यादेश जारी में सारे के सारे आ जाएंगे, ठीक है। तो यह जो है संविधान का अनुसार, संविधान जो राष्ट्रपति को विधायी शक्ति दी है उसके अनुसार अध्यादेश जारी करना इसमें उसके विधायी शक्ति में शामिल होगा। तो आपको एक ऑप्शन के साथ जाना है, option number D right answer हो जाएगा, यही आपका जो है राइट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या 56 यानी कि क्वेश्चन नंबर 56 में कह रहा है निम्नलिखित राज्यों संघ शासित क्षेत्र के समूह में से किसकी लोकसभा में केवल एक सीट है। अब देखिए यहाँ पे बात की जाए तो चंडीगढ़, सिक्किम और मिजोरम, इन तीनों की है ना लोकसभा में एक एक सीट है, इनको लोकसभा में एक एक सीट प्राप्त है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या संतावन। संतावन नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है, एक संख्या सीट प्राप्त करने का मतलब इनको लोकसभा में एक ही सीट है, है ना, ये मैं कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कि आप उल्टा समझ जाए। प्रश्न संख्या संतावन में कह रहा है कि बिना विधानसभा का सदस्य निर्वाचित हुए कोई मंत्री किस समय तक पद पर बना रह सकता है, तो अधिकतम छः माह तक वह क्या करेगा, अपने पद पर बना रहेगा। इसके बाद उन्हें त्यागपत्र देना पड़ेगा और नहीं तो सदस्यता ग्रहण करनी होगी, ठीक है।
और जो भी है, <clears throat> अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अंठावन, राज 3077 यानी कि 3077 एक प्रजाति है, तो यह गेहूं की एक प्रजाति है, गेहूं का एक नस्ल है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उनसठ, निम्नलिखित उच्च न्यायालय में से कौन एक से अधिक राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? यानी कि यहाँ पे जो हाईकोर्ट दिया जा रहा है, जैसे Allahabad high court, Delhi high court, Gujarat high court, Bombay high court, पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन एक से अधिक राज्यों या केंद्र शासित प्रदेश का, का जो भी होता है उसमें उन सभी राज्यों का फैसला करता है या इनके क्षेत्राधिकार में आता है, ऐसा प्रश्न पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर मुंबई। बात की जाए बम्बई की, मुंबई नहीं बम्बई कहिए चूँकि ऑप्शन में बम्बई है, तो बम्बई की बात की जाए तो यह महाराष्ट्र और गोवा का क्षेत्र को कवर करता है। साथ ही साथ दादरा नगर हवेली और दमन और दीव, इसमें जो भी प्रशासनिक गतिविधियाँ होती हैं उनको यह नियंत्रण करता है, यह इनके क्षेत्राधिकार में आता है, कुल मिला के ऐसा समझ लीजिए। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या साठ, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि क्या है? देखिए ये कि छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी इससे इनमें से पहले पूरा होगा उसके अनुसार यह रिटायर्ड होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इकसठ। इकसठ नंबर प्रश्न में कह रहा है कि संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थानों में प्रवेश हेतु 27% का आरक्षण दिया गया है। देखिए यह तिरानवे संशोधन यानी कि नाइन्टी थर्ड जो अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था, तिरानवे संविधान संशोधन, उसके अनुसार जो पिछड़ा वर्ग जो होते हैं उनको शिक्षण संस्थान में 27% का आरक्षण दिया गया है और इसे 2006 में लागू किया गया था। यह संशोधन जो है 2006 में हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बासठ। बासठ नंबर प्रश्न की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे कई समितियाँ दी गई है, एक दो तीन चार, चारों के चारों समिति है। पूछा जा रहा है कि पंचायती राज से संबंधित निम्न समितियों को कालक्रम से व्यवस्थित कीजिए। ये जो भी समितियां हैं वो पंचायती राज से संबंधित सुझाव देती हैं, राय मशविरा देती है। तो पूछा गया है कि इनके कालक्रम के अनुसार इसे सही सुमेलित करना है, यानी कि पहले कौन आया इस समिति में, फिर उसके बाद कौन है, एक सीक्वेंस के रूप में आपको स्थापित करना है। तो देखिए जीवी के राव समिति की अगर बात की जाए तो यह 1985 में इसका गठन किया गया था। फिर उसके बाद अगर बात की जाए एल एम संघवी समिति, तो इसका गठन 1986 में किया गया था। फिर अगर बात की जाए बी आर मेहता समिति, इसकी अगर बात की जाए तो इसका गठन उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। अगर बात की जाए अशोक मेहता समिति की तो इसका गठन 1977 में किया गया था। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे कौन हुआ, पचासी छियासी सत्तावन, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड। अब थर्ड के साथ ऑप्शन कौन सा शुरू हो रहा है, मात्र एक, option number C right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तिरसठ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री में क्या कह रहा है, आंतरिक सुरक्षा अकादमी अवस्थित है। तो यह माउंट आबू राजस्थान में पड़ता है, आंतरिक सुरक्षा academy. Option A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौंसठ, सुपरनोवा है। सुपरनोवा क्या है, एक मृत प्राय तारा है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंसठ, पैंसठ नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे यूरोप की तेल राजधानी कहा जाता है। यूरोप की तेल राजधानी के रूप में एबरडीन को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन गर्म धारा है। गर्म धारा की अगर बात की जाए तो यह ब्राजील की धारा जो है वो गर्म जलधारा या गर्म धारा है। Question number seventy sixty seven, sixty seven में क्या कह रहा है, दो सूची दिया हुआ है, एक स्थानीय पवन का सूची है और दूसरा है कि वह किस क्षेत्र में चलती है। ठीक है, तो अगर बात की जाए फोन की, तो फोन जो है वह आल्पस के क्षेत्र में, सिमोम की बात की जाए तो यह कुर्दिस्तान के क्षेत्र में, सेंटा एना की बात की जाए तो यह कैलिफोर्निया के क्षेत्र में, और जोंडा जो है वह अर्जेंटीना के क्षेत्र में अस्थायी पवन है जो चलती है। इस प्रकार अगर हम ऑप्शंस को देखेंगे तो ऑप्शन आपका क्या बनता है, ए का फोर, तो ए का फोर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी और डी में है। फिर बात की जाए बी का, तो बी का क्या हो जाएगा, दूसरा नंबर। फिर सी की बात की जाए तो सी का हो जाएगा थर्ड। अब देखिए सी का थर्ड कहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, तो बी आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 68, क्वेश्चन नंबर 68, भारतीय मानक समय की याम्योत्तर नहीं गुजरती है। देखिए भारतीय मानक समय की बात की जाए तो यह जो है इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है और यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, इन जगहों से ये गुजरती है। अभी यहाँ पे ऑप्शन क्या है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है, आंध्र प्रदेश से भी गुजरेगी, महाराष्ट्र से अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है, उत्तर प्रदेश से गुजरती है। तो आपका क्या पूछा जा रहा है, नहीं गुजरती है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 69, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। नर्मदा और ताप्ती नदी है, इन दोनों के बीच सतपुड़ा श्रेणियां स्थित है। आपका right answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 70 की बात करें तो 70 नंबर प्रश्न में कह रहा है निम्नलिखित तिथियों में से किस तिथि को दादरा नगर हवेली और दमन दीव अस्तित्व में आया था, यानी स्थापना हुई होगी, तो 26 जनवरी 2020 से, है ना, दादरा नगर हवेली और दमन दीव अस्तित्व में आया था, यानी कि इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 71 में कह रहा है प्रोग्राम्ड सेल डेथ। अब देखिए अगर आप प्रश्न को बारीकी से पढ़ते हैं तो यहीं पे आंसर मिल गया आपका, आगे पढ़ना भी, हालांकि आप पढ़ना है, मतलब मैं कह रहा हूँ कि यहीं पे आपको क्लू मिल गया, क्लू मिल गया दोस्तों। प्रोग्राम का मतलब क्या होता है, कोई चीज़ को निर्धारित करना, ये प्रोग्राम किया हुआ है। प्रोग्राम सेल डेथ, यानी कि जो सेल जो है डेथ करेगी वो प्रोग्राम है, वेल प्लान के तहत है, ठीक है। उस कोशिका एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है, तो इसका एक नाम दिया गया है, ठीक है। उस नाम की अगर बात की जाए तो उसका नाम है एपो, एपोपोप्टोसिस। देखो एपोपोप्टोसिस एक प्रक्रिया होती है, ठीक है, जो कि एक प्रक्रिया में कोशिका मृत्यु का कार्य होता है और यह जो है वह बताता है, नियंत्रण करता है और यह बताता है कि कैसे कोशिका को डेथ करना है, कहाँ डेथ करना है। तो इस प्रक्रिया को एपोप्टोसिस के नाम से जाना जाता है। और प्रश्न में ही कह रहा है यह प्रोग्राम सेल डेथ है, यानी कि पहले से निर्धारित है कि कैसे मरना है, कहाँ मरना है, डेथ को, सेल को जो है वो किस प्रकार से डेथ करना है। तो यह इस प्रक्रिया को एपिप्टोसिस के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बहत्तर, सेवेंटी टू नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर लार ग्रंथि तथा श्वेत ग्रंथि में पाई जाती है। अब देखिए लार ग्रंथि, लार क्या होता है, निकलता है, श्रवण का काम होता है, स्रावित होता है, श्रवण सुनने वाला नहीं, स्रावित का काम होता है, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन की अगर बात की जाए तो ऑप्शन में क्या क्या रहा है, क्यूबाइडल एपिथेलियम। अब यहाँ पे प्रश्न कह रहा है कि किस ग्रंथि में पाया जाता है, है ना, तो यह क्यूबाइडल एपिथेलियम ग्रंथि होती है, उस ग्रंथि में यह लार, यह जो है उत्तक जो है लार ग्रंथि और श्वेत ग्रंथि पाई जाती है। तो यहाँ से क्या होता है, उसका स्राव होता है, वहाँ से निकलता है और क्या होता है, अवशोषण का कार्य होता है। आप याद रखेंगे क्यूबाइडल एपिथेलियम यह एक ग्रंथि होती है जहाँ से लार का स्राव होता है, ठीक है, और श्वेत ग्रंथि ये सब पाई जाती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिहत्तर, चेचक के प्रति टीकाकरण में समावेश किया जाता है, किसका समावेश की, समावेश किया जाता है चेचक के प्रति टीकाकरण में? तो देखिए बात की जाए तो यहाँ पे जीवित प्रतिरक्षियों का यूज किया जाता है, ठीक है, जीवित प्रतिरक्षियों का यूज किया जाता है। प्रश्न संख्या सेवेंटी फोर, चौहत्तर नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक विकल्प सही सुमेलित है। अगर सही सुमेलित की बात की जाए तो हरा शैवाल क्लोरोफाइसी ये आपका बिल्कुल सही है, भूरा शैवाल फियोफाइसी के अंतर्गत सही है और रोडोफाइसी जो है वह लाल शैवाल है, यानी कि सारे के सारे आपका सही है, एक दो तीन, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पचहत्तर, निम्न तापक्रम पर किसी जंतु की प्रसुप्ति यानी कि डॉर्मेसी को क्या कहा जाता है? तो इसे हाइबरनेशन के नाम से जानते हैं। आपने इस प्रश्न को पहले भी किया होगा और यह एग्जामिनेशन में आया हुआ भी प्रश्न है, तो हो सकता है रिपीट कर दे। हाइबरनेशन के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 76, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? सबसे ज़्यादा अगर प्रकाश संश्लेषण क्रियाकलाप जो होता है, आपको इतना तो याद होगा, यह सबसे ज़्यादा जो है वह लाल क्षेत्र में होता है, इतना आपको याद होगा, ठीक है, और आपको नहीं पूछेंगे। अब देखिए यहाँ पे लाल कहाँ है, डी में है, नहीं, हरा पीला है कट जाएगा, बैंगनी नारंगी है कट जाएगा, तो लाल तो सबको याद रहता है। तो यहाँ से ऑप्शन में क्या है, प्रकाश के नीले व लाल क्षेत्र में, तो लाल आपको याद रहेगा, इतना से भी आपका आंसर करेक्ट आ जाएगा, लेकिन पूरा याद रखेंगे प्रकाश के नीले व लाल क्षेत्र में। प्रश्न संख्या 77 में कह रहा है प्याज का खाद्य योग्य भाग क्या है, यानी कि खाने योग्य भाग प्याज का पूछा जा रहा है, तो वह होता है गुदादार पत्ता, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। 78 नंबर प्रश्न में कह रहा है निम्न में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट डाइसेकेराइड है। अब पूछा जा रहा है कि इसमें से जो ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से कौन कार्बोहाइड्रेट डाइसेकेराइड है, तो देखिए लैक्टोज जो होता है वह कार्बोहाइड्रेट डाइसेकेराइड होता है, ठीक है, मीठापन भी इसमें पाया जाता है और इसमें यह डाइसेकेराइड तत्व भी इसमें पाया जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 79, शरीर में कुल 24 जोड़ी पसलियां पाई जाती है, बिल्कुल सही, और इनमें से कौन सी जोड़ी को तैरती हुई पसलियां कहा जाता है? देखिए यह ग्यारहवें और बारहवें नंबर जो जोड़ी है उसे तैरती हुई, है ना, तैरती हुई पसलियों के रूप में जाना जाता है या कहा जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 80, कौन सी क्रिया को ऑक्सी तथा अनॉक्सी श्वसन का कॉमन स्टेप माना जाता है? तो यह ग्लाइकोलिसिस जो है उस प्रक्रिया को ऑक्सी और अनॉक्सी श्वसन है उनका यह कॉमन स्टेप होता है, यानी कि एक समान सा स्टेप होता है। तो इसे आप ऑप्शन नंबर ए को राइट आंसर करेंगे, ग्लाइकोलिसिस एक प्रक्रिया होती है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इक्यासी, इक्यासी नंबर प्रश्न में कह रहा है कि बुंदला तथा पालनी जलप्रपात यह किस राज्य में अवस्थित है? तो दोस्तों ये दोनों के दोनों हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं ना दोस्तों याद हो जाता है, आप वीडियो के बीच में स्किप कर देते हैं, स्किप करेंगे तो आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, थोड़ा थोड़ा फ़ायदा करेंगे, कन्फ्यूजन ज़्यादा हो जाएगी। तो कन्फ्यूजन को क्लियर करेंगे, वीडियो को पूरा देखेंगे, लाइक ज़रूर करेंगे, शेयर करेंगे, और पहली बार अगर इस चैनल पर आए हैं दोस्तों तो आप सब्सक्राइब करेंगे, आपका सब्सक्रिप्शन, लाइक, कमेंट सब मुझे मोटिवेट करेगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बिरासी, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो उसके दृष्टिकोण से सबसे बड़ा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र जो है वह है कच्छ का रण। Option number C right answer हो जाएगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरासी, ऑयल जैपर किस संस्था के द्वारा विकसित किया गया है? यह ऑयल जैपर की बात की जाए तो इसे तेरी के द्वारा यानी कि T A T E R I, अगर टी ई आर आई की बात की जाए तो इसका पूर्ण रूप यानी कि फुल फॉर्म जो होता है वह होता है the energy and resource institute. लिख लेंगे the energy of the energy and resource institute. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौरासी, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कौन सा महाजनपद अपने श्रेष्ठ घोड़ों के लिए विख्यात था? देखिए सोलह महाजनपद थी, उनमें पूछा जा रहा है घोड़ों के लिए कौन सा फेमस था। तो अगर बात की जाए कंबोज की, है ना, वह कंबोज अपने श्रेष्ठ घोड़े के लिए, है ना, घोड़े के लिए विख्यात था। कुल मिला के सोलह महाजनपद हुआ करती थी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पचासी, निम्न में से किस ग्रंथ को सस्त सहस्त्री संहिता के नाम से जाना जाता है? तो यह महाभारत है, ठीक है। महाभारत को सत सहस्त्री संहिता का एक अन्य नाम दिया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छियासी, छियासी नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार करना है और सही कथन को चुनना है। अब यहाँ पे तीन दिया हुआ है। ऋग्वैदिक काल में महिला यज्ञ कार्य में भाग नहीं ले सकती थी, यहीं से आपका क्या है, गलत हो गया, है ना। ये ऋग्वैदिक काल में महिलाओं को सारे अधिकार प्रदान किए गए थे। उनका जो है, उनका जो है दोस्तों वह यज्ञोपवीत सरकार संस्कार होता था, मुंडन होता था, बहुत सारे उनको अधिकार दिए गए थे। तो ऋग्वैदिक काल में महिला यज्ञ कार्य में भाग नहीं ले नहीं ले सकती है, लेती थी, ले नहीं सकती थी, लेती ही थी। उनका उपनयन संस्कार किया जाता है, उन्हें लड़कों के बराबर दिया जाता है, अधिकार दिया गया था। तो ये सारे किए गए थे। तो ये आपका सही नहीं है, ये आपका गलत है। ऋग्वैदिक काल में बाल विवाह, सती प्रथा तथा पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था, ये आपका सही है। विधवा विवाह प्रथा तथा दास प्रथा का प्रचलन था, यानी कि विधवाओं को दोबारा शादी करने का अधिकार प्रदान था या प्राप्त था। तो ऑप्शन दो और तीन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्तासी। सतासी नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है दोस्तों? सतासी नंबर प्रश्न कह रहा है कि जियोग्राफी, ठीक है, जियोग्राफी अलग होता है या जियोग्राफी अलग होता है, ठीक है, ये इसकी बात कर रहा है। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसे टॉलमी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठासी, छांदोग्य तथा जैमिनीय किस वेद का प्रमुख उपनिषद है? छांदोग्य और जैमिनीय वेद की बात की जाए तो यह जो है उपनिषद है, छांदोग्य और जैमिनीय उपनिषद है। और पूछा जा रहा है यह किस वेद से लिया गया है या किस वेद का है, तो यह दोस्तों सामवेद का उपनिषद है ना। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नवासी, बरसाई की संधि ने किस महादेश का मानचित्र बदल दिया था? तो अगर बरसाई की संधि की बात की जाए तो यह 1919 में हुआ था, ठीक है ना। जर्मनी ने इस पर हस्ताक्षर किया था, 1919 में हुआ था बरसाई की संधि, 28 जून।
28 जून 1919 को बरसाई की संधि हुई थी और इस पर जर्मनी ने हस्ताक्षर किया था, हारा था जर्मनी, है ना। तो इससे क्या हुआ था, पूछा गया है कि किस देश का महान, किस देश का मानचित्र बदल गया था, तो यह यूरोप का मानचित्र बदल गया था। ऑप्शन एशिया का तो नहीं था ना, ना अफ्रीका, अमेरिका, यूरोप का मानचित्र बदला था, चेंजिंग आया था उसमें। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 90, नव गुएल्फ आंदोलन, यह एक प्रकार का आंदोलन था, नव गुएल्फ आंदोलन। पूछा गया है कि यह कहाँ हुआ था, तो यह इटली में हुआ था आंदोलन, नव गुएल्फ आंदोलन। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 91, प्रोटेस्टेंट धर्म की स्थापना, ठीक है, प्रोटेस्टेंट धर्म जो है उसकी स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता था, तो इसकी स्थापना मार्टिन लूथर किंग के द्वारा किया गया था। और कब किया गया था, 1517 में किया गया था, मार्टिन लूथर किंग के द्वारा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 92, अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था, तो इसका उद्देश्य की अगर बात की जाए तो वह लगान का नगद में परिवर्तन था। उद्देश्य क्या था, लगान जो दिया जा रहा है उसका नगद में परिवर्तन इसका मुख्य उद्देश्य था। और यह एका आंदोलन की बात की जाए, अवध के एका आंदोलन की, तो यह 1921 में शुरू हुए किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरानवे। तिरानवे नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भारत की समस्या को हल करने की कुंजी बताया था, तो इसे लखनऊ अधिवेशन 1936 में पंडित नेहरू के द्वारा बताया गया था। समाजवाद को क्या बताया गया था, भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी के रूप में बताया गया था, लखनऊ अधिवेशन 1936 में। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौरानवे। चौरानवे नंबर प्रश्न में फिर से कह रहा है सूची वन को सूची दो से सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनना है। इतना देख लिए, अब प्रश्न को मैं ऊपर करता हूँ। एक तरफ खनिज का लिस्ट दिया हुआ है और दूसरा दिया हुआ है कि इसका उत्पादन क्षेत्र कहाँ पे है। अब देखिए ऑप्शन में जाए, लौह अयस्क की अगर बात की जाए दोस्तों तो लौह अयस्क क्योंझोर जो कि उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है, इसका उत्पादन क्षेत्र है, यहीं पे इसका अधिक मात्रा में उत्पादन होता है, और भी जगह होता है। अगर बात की जाए तांबा की तो यह खेतरी, खेतरी कहाँ पे है, राजस्थान में है, राजस्थान में खेतरी पड़ता है, यहाँ पे हो गया। कोयला की अगर बात की जाए तो यह इसका मिलान हो जाएगा, इसका उत्पादन क्षेत्र कोरबा, और जो कि अगर कोरबा की बात की जाए तो यह छत्तीसगढ़ में, छत्तीस छत्तीसगढ़। उसके अलावा बात की जाए अभ्रक की, तो अभ्रक जो है वह कोडरमा, आप जानते हैं कोडरमा घाटी अपनी तिरछी रास्ते के लिए प्रसिद्ध है, घूम घुमैया रास्ते के लिए, तो यह हो जाएगा आपका झारखंड, ठीक है, झारखंड। इस प्रकार से अगर मैचिंग को देखेंगे तो ए का दो आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहीं से एकमात्र है जो आपका सही हो रहा है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंचानवे। अभी यहाँ पे दो सूची दे रखा है, एक तरफ लेखक है और उनके द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है या कृतियाँ हैं उसके संदर्भ में प्रश्न पूछा गया है। अब बात की जाए बंकिम चटर्जी की, तो बंकिम चटर्जी ने आनंद मठ की रचना की थी, तो ये आपका सही है। माइकल मधुसूदन दत्त जो है वह कैप्टिव लेडी, ये भी आपका सही है। रविन्द्रनाथ टैगोर, गोरा और सरोजिनी नायडू ने द ब्रोकन विंग की रचना की थी। तो यानी कि ये पूरे के पूरे सीक्वेंस में है। अब देखेंगे ऑप्शन क्या बन जाएगा, ए का वन, बी का टू, सी का थर्ड और डी का फोर आपका राइट आंसर होगा। यहाँ से आपका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नेहरू रिपोर्ट की अनुशंसा नहीं थी? देखिए नेहरू रिपोर्ट में डोमिनियन राज का दर्जा प्राप्त होगा, इसका जिक्र था। पृथक निर्वाचन क्षेत्र मंडल का जिक्र नहीं था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। एकात्मक तथा लोकतंत्रीय केंद्र जो है वह था, वयस्क मताधिकार था, नेहरू रिपोर्ट की अनुशंसा में इसका जिक्र था, लेकिन पृथक निर्वाचक मंडल का जिक्र उसमें नहीं था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या संतानवे। बात की जाए फराइजी आंदोलन की या फराइजी आंदोलन की, इसकी शुरुआत किसने की थी? तो यह हाजी शरीयतुल्लाह के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। और यह जो है फराइजी आंदोलन अट्ठारह सौ अड़तीस से लेके अट्ठारह सौ सत्तावन तक चला था, ठीक है, अट्ठारह सौ सत्तावन तक चला था। और पूछा जाए कि इसका क्षेत्र कहाँ था फराइजी आंदोलन की, तो यह बंगाल के क्षेत्र में फराइजी आंदोलन चला होता, यानी कि इस आंदोलन को फराइजी बंगाल के आंदोलन में संचालित किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अंठानवे, अठारह सौ दो की बेसिन या बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे? तो यहाँ पे बसीन लिखा हुआ है, अगर बात की जाए तो इसमें अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय, पेशवा बाजीराव द्वितीय मराठा जो थे उनके मध्य एग्रीमेंट हुआ था, हस्ताक्षर हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या निन्यानवे। निन्यानवे नंबर प्रश्न में कह रहा है कि शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? हराने की बात की जाए शिवाजी के द्वारा मुगलों की, तो उन्हें सलहार के युद्ध में हराया गया था, जो कि सोलह सौ बहत्तर में लड़ा गया था, ठीक है। और इस सेट नंबर आठ का अंतिमवा प्रश्न यानी कि सौवां प्रश्न है, मुगल शहजादा जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था, वह कौन मुगल शहजादा था जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था, यानी कि अंतिम डेरा डाला था, अंतिम डेरा नहीं डेरा डाला था, तो वह था सदस्य सुलेमान शिकोह। सुलेमान शिकोह की अगर बात की जाए तो सुलेमान शिकोह जो था वह दारा शिकोह का बेटा था, ठीक है। तो इसका right answer option number डी हो जाएगा। दोस्तों, आपने इस चैनल को अगर पहली बार देखा है तो सब्सक्राइब करेंगे, कोई भी डाउट होगा तो कमेंट में प्रश्न को पूछेंगे और साथ ही साथ लाइक ज़रूर करेंगे। इसके अलावा आपसे बात की जाए तो मैंने इसी चैनल पे एनसीईआरटी बायोलॉजी के एमसीक्यूज़ को डाला हुआ है, उसे आपने अभी तक देखा नहीं है, ज़रूर देखिए। इसके अलावा एंसेंट हिस्ट्री के एमसीक्यू को भी अपलोड कर दिया गया हुआ है, आप उसे भी ज़रूर देखेंगे। एनसीईआरटी के जितने भी प्रश्न को, जितने भी वीडियो को अपलोड किया जाएगा उसे आप मिस नहीं करेंगे। एग्जामिनेशन में क्या होता है, घुमा के प्रश्न नहीं आएगा। एनसीईआरटी का अगर प्रश्न होगा तो वो directly same to same cut copy paste कर देता है, तो आप उसे देखना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। आप सभी लोगों का मुझे मोटिवेट करने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।